हाला दोस्तों क्या सो आप लोग टॉप थीरी बेश्ट सैम्सॉंग 5G स्मार्टपून और 15,000 जा आपको 15,000 के आंदर सुपार एमूलेट डिस्प्लेई मिले वाले हाँ दोस्तों सुपार एमूलेट डिस्प्लेई ने उसके सासत यहाँ पर आपको मिलेगा OIS 6000 इमीज का यह जो सबसे पहले डिवाइस है उसके बाद में डिटल में जान लेते हैं तो दोस्तों एक डिवाइस सैम्सुंग की तरफ से ने ओले लांच डिवाइस वह पर डिवाइस के वेट की बात किया जाए तो थोरा सा है भी है तो दोस्तो नेक्स फीचर इस डिवाइस के हाईलाइट फीचर है इस डिवाइस पर आपको मिलने वाला है 6.6 इंचीज का फूल एंचीज प्लास सुपार एमुलेट डिस्पेल हाँ दोस्तो इस प्राइस पर आपको सुपार एमुलेट डिस्पेल मिल जा रहा है जो काफी अच्छी बात है और इंडिया पर फास्ट टाइम होने वाला है उसकी इसासत यहां पर आपको नाइटे हच के रिफ्रेसेट भी मिलेगा तो दोस्तो प्राइज की हिसाब से डिवाइस के क्वालेटी काफी तगड़ी होने वाला है 87 परसेंट स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलने वाल है 1080 इंटू 2340 पिक्सल रेजलोइशन की साथ तो दोस्तो आप अगर content consume के लिए इस डिवाइस को लेना चाहते हो तो आग बंद करके इस डिवाइस की साथ जा साथ हो उसकी बात बात करें इस डिवाइस की camera के तो camera section भी काफी तग्रिया है प्राइस पॉइंट की हिसाब से रेयार पर त्रिपल क्यामरा सेटप देखने को मेलता है जहाँ पर इस डिवाइस की जो मेन कैमरा वो 50 मेगाफिसल का होने वाल है जिससे आप 1080p 30 एपेस तक वीडियो शुट करा चाहिए हूँ उसके हिसाथ साथ यहाँ पर आपको 5 मेगाफ का एक अल्डा वाइड कैमरा और 2 मेगाफिसल का एक मैक्रो कैमरा भी दिया गया तो अंडर 12,000 में आपको मैक्रो भी मिलते है और वाइड एंगल कैमरा भी मिलते है जो काफी आच्छी बत है आधरस कोई भी ब्रैंड इतने सारे फीचर आपको प्रूबाइड नहीं करा रह कैमरा के क्वालिटी काफी अच्छा है जैसके पता है कैमरा के लिए फेमास है सैमसुंग के डिवाइस है तो आप कैमरा सेंटी के लिए भी इस प्राइस पन पर इस डिवाइस को आप बाइक कर सेकते हो तो दोस्तों आप बात कर रहे थे इस डिवाइस के पार्फोर्मेंस क की तो यहां पर आपको दो भेरिन मिलेगा 4GB plus 128GB, 6GB plus 128GB, स्रफ दोस्तों ए नहीं इस डिवाइस पर आपको और एक highlighted feature मिलता है, जहां पर आपको इस डिवाइस पर 6000 image का large battery मिलता है, जहां पर एस डिवाइस 25W की fast charging को support करेगा, एक बुरी बात है इस डिवाइस पर आपको चारजर नहीं मिलेगा, तो चारजर को आपको 13,000 price है पर ज्यादा ताइम या पर आपको 1000 या पर उससे भी ज्यादा discount मिल जाता है, तो दिवाइस का नाम है Samsung Galaxy M34 5G, तो एक एक करके इसकी सबी फीचर को जाल लेते, सबसे पहले बात करते हैं इसकी camera की बड़ में, तो यह पर आपको triple camera setup देख दो को मिलेगा, रेर पे जब पर मेरे मेरे 15MP का होने वाला है विद OIS, दोस्तों यहाप आपको OIS की support मिल जाएगा, जिससे आप 4K 30fps पर वीडियो सूट कर सेख तो, तो camera quality काफी तगरी होने वाला है और दोस्तों उसकी सारसाथ यहाप आपको 8MP का एक अल्टावर्ट camera मिल जाएगा, उसकी सारसाथ आपको 2MP का एक depth camera भी मिल जाएगा वह पर बात करें selfie camera की, तो यहाप आपको 13MP का एक phone camera मिलेगा, जिससे आप 1080p 30fps पर वीडियो सूट कर सेख तो, तो दोस्तों phone और rear की दोनों camera काफी अच्छी है और दोस्तों जिसकी पता है, Samsung की mobile उसकी camera quality की बारे में जाना ही आते, तो इस mobile की camera quality काफी तगड़ी होने वाला है और दोस्तों बात करें power performance की, तो यहाप आपको मिल लेवाले, Exynos 1280 5G chipset जो 5MP बेस है और दोस्तों उसकी सरसाथ यहाप आपको 6GB RAM और 128GB ROM भी मिल जाएगा और दोस्तों इस device की जो display है, वो काफी तगड़ी होने वाले यहाप आपको मिलने वाले 6.5 इंचिस का Full HD Plus Super AMOLED डिस्पले जब आपको 120Hz के रिप्रेसेट मिल जाएगा और दोस्तों उसकी सरसाथ यहाप आपको 1000 nitpick brightness भी मिल जाएगा प्राइज की सरसे जो display है, वो काफी तगड़ी है और दोस्तों और एक चीज इस mobile के अच्छी लिगे, यहाप आपको 6000 image का large battery मिलेगा with 25W fast charging security पे यहाप आपको side mounted fingerprint भी मिल जाएगा और दोस्तों Samsung की इस mobile पे आपको 5 year के update मिले वाल है हाँ दोस्तों long time के लिए इस mobile काफी अच्छी option हो सकती है वो यह बात करें इसकी price की तो इसकी जो 6GB, 128GB वाले भेरिंट है उसकी price 16500 के आसपास रहते है पर कोई भी सिल आता है तो यह पर आपको 1000 रुपे का discount मिल जाता है और इसकी जो price 15000 के आसपास आ जाता है तो इस price पर आप अगर एक 5G based camera mobile को धून रहे हो तो इसकी size आप जारू जा सकती हो यह जो device है यह आता है Samsung की तरफ से Samsung Galaxy A14 तो एक एक करके इसकी सभी feature को जाल लेते तो सबसे पहले यह आप आपको मिलने वाला है 6.6 inch का full HD plus LCD display जहापे आपको 90Hz की refresh rate मिल जागा वह पर बात के camera की तो आपको रेयर पे dual camera setup देखने को मिलेगा जहापे main camera 50 megapixel का है उसकी साथ यहाप आपको 2 megapixel का एक Mac को camera भी मिल जाएगा जहापे आप main camera से 1080p 30 fps पर वीडियो शूट कर सकते हो वह पर बात के selfie camera की तो यहाप आपको मिलने वाला है 13 megapixel का एक phone camera जासे आप 1080p 30 fps पर वीडियो शूट कर सकते हो और दोस्तों बात करें इस device की performance की तो यहाप आपको मिलने वाला है Xenos 1330 5G chipset जो 5 NMP base है यह काफी powerful सा एक chipset है और दोस्तों RAM ROM में यहाप आपको base frame पर 4GB RAM 128GB ROM मिलेगा अधर और एक भी रिंट है यहाप आपको 6GB RAM 128GB ROM मिल जाएगा और दोस्तों रिया ने मिलेवल है 6000 image का Later Weekly जापte आपको 25-rot कर आको 1st charging देखने में भी जाएगा पर आपको इस mobile की सब adapter नहीं में लुक्ता इस जो मुझे सब कांप इस device की थारे की support बहुत दिया गये है औहीं पर बात करे OS की तो यहाप आपको forehead 13-run मिलेगा उसकी सब्सक्राइब कर दो दोस्तों अगर कोई भी सेल पे इस मोईल को बाइक करते हो तो यह आपको काफी अच्छा सा एक डिवाइस आपका लेना चाहे तो लॉंग टाम के लिए एक डिवाइस वाला तो इसकी सब्सक्राइब काफी संदा सा यह मोबाइल है